नमस्कार किसान भाईयों, मैं हरी विजे दुभे, सबजी विज्ञान विभाग, चंद सेखा राजात, क्रिशियम प्रेद्योगी की विश्विद्याले कानपुर से बोल रहा हूँ आज मैं अपने किसान भाईयों को बताऊँगा कि टमाटर की खाड़ी फसल में कैसे प्रबंधन करें, जिससे अपनी उपज को बढ़ा सकें तो जैसे इस समय कि हमाई किसान भाईयों की खेत में टमाटर की फसल लगी हुई है तो उसमें सबसे मेंची जाती है खरपतवार प्रबंधन की, तो मैं सबसे पहले बताऊँगा कि अपने किसान भाईयों को क्यों खरपतवार प्रबंधन कैसे करें, क्यों करना, खरपतवार प्रबंधन करना जरूरी क्यों है, सबसे फ़हले मेंची जी आती है कि जैसे महमान आ चार लोग तो आप खाने के लिए जैसे देंगे सबको तो बट जाएगा ना खाना आप कहां चार रोटी आपकी कैपिसिटी है खाने की तो चार लोगों में डिवाइट हो जाएगा तो इससे बहुत कम-कम चीजे वही खरपतवार हमाई फसल को वैसे खरपतवार हमा उनको अपनी ओर आकरफित कर लेते हैं और खरपतवार उसका पुरा उभ्योग करते हैं और हमाई फसल उसके कारण कम-जोर हो जाती है और हमाई फसल में लगबग 10-20 पर फिंट तक हमें उसका नुक्सान सहना पड़ता है तो सबसे बात आती है कि जब हमाई फसल लगबग एक महीने की हो जाए, 30 दिन की हो जाए, 30 दिन बाद हमें उसमें हलकी निराई गुड़ाई करके जो खेत में अबैद उगे हुए खरपतवार है उनको निकाल देना चाहिए खुरपी की साहता से और हलकी खेत की गुड़ाई करने से यह होता है कि जो हमाई पौधे हैं वो य самहें आसानी से हवा का आउबान उनकी जड़ों में होताँ रहेगी जिससे आव सब़ान होने से क्या होगा कि हमाई जड़ें हैं वह अधिक भिक्सित होंगी और अधिक फैलेंगी जिससे rent पूधे का भरपूर भी कास?" अब बात आती है कि उसमें सिचाई कैसे करें खाद कैसे उप्योग करें और कैसे कीत नियंद्रण डालें जिससे हमाई फसल अच्छी उपश दे तो आप बात आती है सिचाई प्रबंधन की तो जब हम लोग खर्पतवार निकाल देते हैं उसके बाद से हम लगभग हर 15 देज पर हलकी सिचाई करते रहें जिसे खेत में बराबर नमी बात बराबर मातर में नमी बनी रहें नमी बन Direний रहने से क्या होगा कि हमाएं परोढ़े में पाला जैसे दालते हैं लगभग 100 kg nitrogen डालते हैं 50-60 kg फासफोरफ डालते हैं यह सब की चीजों की जो मात्राइं होती है वो तो पूरी मिला देते हैं लेकिन जो nitrogen की मात्रा रहती है वह आधी मात्रा ही हम लोग खेत में खेत के तैयारी के समय में मिलाते हैं तो हलके हारे जब निराई गुड़ाई कर लें निराई गुड़ाई करने के बाद जो सेस बची हुना इत्रोजन की मात्रा है उसको दो हिस्तों दो भागों में डिवाइड कर लें जो पहली बार जब निराई गुड़ाई करें उसके बाद खेत में पूरी तर तरह से तो अगर उससे बचाओ करने के लिए सबसे एक ही में तरीका है किया तो हम लोग पौधे को उखाड़ कर नश्ट करने और दूसरा उससे बचाने के लिए हम लोग एक इमीडा क्लोफिट डामा के दवा आती है जिसका तीन ग्राम तीन एमल पर लीटर पर दफ लीटर पानी में मिलाकर हम लोग पूरे अपने टमाटर के पौधों पर इस पर करते रहें अगर टाइम टू टाइम लगवक दस से पंदर दिन के अंतराल पर यह इस पर करते रहेंग कोई भी फून नसी ले लें कार्बेंडडा जिम हो जो आपके पास उपलब्द हो समय उसका 2-2.5 ग्राम पर लीटर पानी मिलाकर डोज का इस पर हर 15 दिन के अंतराल पर कर देते हैं अब बात आती है इसमें लगने वाले कीटों की तो इसमें लगने वाला मुख कीट है जो वह है फ्रूट वोरार यानि फल छेदक फल छेदक क्या होता है जो एक कीड़ा होता है वह हमाई फल के अंदर जाके उसको पूरे तरह से खोखला करके गला देता है और पौधे जिसके करण हमाई फसल को बहुत ज्यादा नुक्सान उठाना पड़ता है हमाई किसान वह स्प्रे करते हैं पौधं पर करने से क्या रहाएं कि हम इसे काफीयत तक बचाया जा सकता है अब एक और इसमें जाती है whitefly क्या करती है वाइट फ्लाई आके उसमें अपने लार्वा अंडे छोड़ देती है जो दीरे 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 करके पूरे फसल में फैल जाते हैं और हमाई फसल को काफी यह तक बहुत ज्यादा ही नुक्सान पहुचाते हैं इससे बचाने के लिए हमाई किसान भाई क्या करें कि एक एसी टाम सकते हैं और अधिकलाब कमा सकते हैं और इस तरह बताई हुई बात से अगर किसान भाई हमाई खेती करते हैं तो उनको लगभग 40-45 टन यानि 400 से लगभग 500 कुंटल प्रति हेक्टेयर तक संकर टमाटर का जो है उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं और जो हम लोग के नार्मल प्रति हेक्टेयर पादन प्राप्त कर सकते हैं